चुट्टी पर घर आये CRPF के जवान का हार्ट अटेक से हुआ निधन परिजन सहित परिशितों में शोक की रहर मैतर गाउं में गार्ड ओफ ओनर के साथ किया जाएगा अंतिम्स नस्कार शिवपुरी चुट्टी पर अपने घर वापस आये CRPF के जवान की हार्ट अटेक से निधन हो गया तब इत बिगड़ने के बाद आज सुभा परिजन जवान को जिलास्पिताल लेकर पहुचे थे डॉक्टर से जवान को मृत घोशित कर दिया अस्पिताल चोकिप पुलिस ने मर्ग कायम कर जवान के पोस्ट मॉटम की प्रक्रियाश शुरू कर दी है इसके दाना शेतर के बामोर गाउं का रहने वाला 36 वर्शे जनाब विनोध पाल पुत्र मंगल पाल चार दिन पहले 36 गड़ में सीर पिफ की 211 बटालियन की चुट्टी लेकर अपने घर आया हुआ था परजनों ने बताया था कि विनोध की ड्यूटी लोगसबा चुनाओं में लगनी थी इससे पहले वा 27 दिन की चुट्टी लेकर घर आया हुआ था बताया गया कि रविवार के सुबा 6 बजे जवान विनोध ने अपनी पतनी रामसके से चाह मांगी थी जब रामसके अपने पती को चाह देने पहुची तब विनोध बिस्तर से उठकर खड़े होने क साथ ही गिर गया अननफानन में विनोध को जिलास्पताल लाया गया था जहां जवान विनोध ने रास्ते में इदम तोड़ दिया गाड़ ओफ ओनर के साथ होगा अंतिम संसकार बतादे कि विनोध पाल कुल चार भाई हैं विनोध के शादी 2005 में हुई थी शादी के बाद साल 2011 में विनोद CRPF में भरती हुए थे विनोद वर्तमान में 36 गड में CRPF की 211 बटालियन में तैनाथ थे चार दिन पहले विनोद अपने घर पापस लोटे थे जहां उनका दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया बताया कि जवान का अंतिम संसकार गारद ऑफ ओनर के पल का कर ने वाले का बहुत कहां पढ़ी पास सेशा के पास ताना कों तह लगता बीचा क्या मामला हो गया फिल्ट के नाम से बहित हो काइमें थे स्यार्पी ऊच्छुटी का बाही तो रात में टेका चार पाच बहुत सुबर प्रश्च नहीं लाए वस्पीटल तो रस्ते में खतम होगे नहीं नहीं इनके पताजी के नाम मंगल जी उमर क्या होगी उनकी शादी सब्सक्राइब